किसी विक्ति की अगर शादी में डिले हो रहा हो तो वास्तु शास्तर के अनुसार तीन दिशाएं responsible हैं उस विक्ति की शादी में विलंब लाने के लिए और अगर हम ये तीनों दिशाओं को संतुलित कर लेते हैं तो उस विक्ति की शादी में कोई भी जो विलंब आ रहा है वो जल्दी से निकल जाता है और उस व्यक्ति को अपने लिए एक अच्छा जीवन साथी जरूर मिलता है। इसके लिए जो सबसे पहली दिशा रिस्पॉंसिबल है वो है पूर्ब की दिशा यानि की इस डिरेक्शन। इस डिरेक्शन हमारा सही लोगों के साथ जुडाव बनाने में हमारी मदद करती है। अगर इस डिरेक्शन में आपके कोई भी असंतुलन है तो आप उस असंतुलन को दूर करिए और इस डिरेक्शन में एक उगते हुए सूरे की तस्वीर को जरूर लगाए। दूसरी डिरेक्शन जो रिस्पॉंसिबल है वो है साथ इस डिरेक्शन। साउथीस डिरेक्शन अगर आपकी असंतुलिट है तो उस जगह पर आप उस असंतुलिट को दूर करिए जैसे कि अगर कोई काला रंग आ जाता है, नीला रंग आ जाता है, कोई टॉलेट सीट आ जाती है, तो इन चीजों को आप ट्रीट करिए और साउथीस के डिरेक्शन मे fresh red roses को आप जरूर प्लेस करना शुरू करिए और उसे daily basis पर जरूर change करिए तीसरी direction और जो major direction responsible है वो है मारी southwest zone ये direction वास्तव में हमारे पित्रों की जगह है हमारे पित्रों का आशिरवाद बहुत जरूरी चाहिए होता है अगर किसी भी व्यक्ति को अपनी जिंदगी में अपने वंश की व्रिधी करनी है या जिंदगी में किसी भी तरह की खुशी उस व्यक्ति को चाहिए southwest direction में अगर कोई भी संतूलन असंतूलन है उसे दूर करके आप वहाँ पर एक golden color का love birds एक golden pair of love birds जरूर place कर सकते हैं और आप ये दिखते हैं कि उस व्यक्ति को बहुत ही जल्द अपना जीवन साथी जरूर मिल जाता है और उसकी शादी में जो भी विलंग था वो विलंग बहुत जल्दी से दूर हो जाता है